हेलो स्टूडेंट्स, देखो आज जिस विषय वस्तु पर अर्थात जिस टॉपिक पर हम चर्चा करने जा रहे हैं वो स्क्रीन पर आपको देख रहा है, आइसबर्ग A68A। यह एक विशाल हिमखंड है जो 2017 में अंटार्कटिका महाद्वीप से डिसइंटीग्रेट होकर टूटकर एक मील प्रतिदिन की दर से उत्तर पूर्व की ओर स्थानांतरित हो रहा है। और अब ये चर्चा में इसलिए है कि यह एक विशाल हिमखंड जिसको हम आइसबर्ग A68A नाम दिया है, यह दक्षिणी अटलांटिक में साउथ जॉर्जिया द्वीप से टकराने वाला है। और इसकी इस प्रवृत्ति को देखकर विश्व में पर्यावरणविदों के साथ-साथ अन्य सामान्य लोगों में भी जागरूकता भी है और एक डर भी है। अब सवाल ये है कि आइसबर्ग अंटार्कटिका से डिटैच हुआ है। अंटार्कटिका के विषय में आप जानते हो कि विश्व का पांचवा सबसे बड़ा, अगर विस्तार के आधार पर देखें तो पांचवा बड़ा महाद्वीप है जो दक्षिणी गोलार्ध में दक्षिणी ध्रुव के आसपास स्थित है, जिसका क्षेत्रफल एक करोड़ बयालीस लाख वर्ग किलोमीटर है, जो संपूर्ण पृथ्वी के क्षेत्रफल के लगभग 10% भाग पर, एग्जैक्ट माने तो 9.6% भाग पर विस्तृत है और यह पूरी तरह से हिमाच्छादित है। ये दक्षिणी ध्रुव पर स्थित महाद्वीप के अंतर्गत विश्व का जो फ्रेश वाटर है, ताज़ा जल है, उसका 70% भाग बर्फ के रूप में वहां पर संग्रहित है। लेकिन अब वो विखंडित हो रहा है, अब विखंडित हो रहा है और विखंडित होने के कारण यह एक बहुत बड़ा आइसबर्ग, जैसा कहा गया कि एक उसका हिमखंड टूटा जिसकी लंबाई लगभग तिरानवे मील 93 माइल है, चौड़ाई 30 माइल्स, कहने का मतलब 30 मील है, और इसकी जो मोटाई है बर्फ शिला की 200 मीटर है। 200 मीटर यह मोटा है। अगर संपूर्ण एरिया देखें तो 4300 से 4400 वर्ग किलोमीटर का है ये। हालांकि अब पिघलते पिघलते वो 4200 वर्ग मीटर का ये हिमखंड है जिसका वजन लगभग 1 ट्रिलियन टन है।
अब ये हिमखंड जो है, जो 2017 में अंटार्कटिका के पास से, अंटार्कटिका का जो उत्तरी पूर्वी भाग है वहाँ से क्या हुआ, डिटैच हुआ था और एक मील प्रतिदिन के दर से उत्तर पूर्व की ओर स्थानांतरित होने लगा। और आज जो वैज्ञानिकों ने सूचना दी, जो वैज्ञानिक संस्थाओं ने सूचना दी कि यह जो साउथ जॉर्जिया द्वीप है उससे मात्र 125 किलोमीटर दूर है। अगर ये साउथ जॉर्जिया से टकराता है तो क्या होगा? तो देखो, साउथ जॉर्जिया के पास मिलियंस ऑफ ब्लू व्हेल्स और मिलियंस ऑफ पेंगुइन, जो हमारे एक विशिष्ट जैव विविधता के विशिष्ट क्या है, तत्व हैं, जीव हैं, उनका नेचुरल हैबिटेट है, प्राकृतिक निवास स्थल है। इसके अलावा बायोडायवर्सिटी के असंख्य तत्व वहां पर संग्रहित हैं प्राकृतिक अवस्था में। तो अगर ये टकराता है, टकराने की संभावना इसलिए ज्यादा हो गई कि इसकी मोटाई मात्र 200 मीटर तक है और ये टकराएगा तो बड़े पैमाने पर वहां जो सी लेवल चेंज होगा मेल्ट होने के कारण तो सही है, लेकिन जितनी भी ये बायोडायवर्सिटी व्हेल के साथ साथ पेंगुइन के साथ साथ वो पूरी तरह से डिस्ट्रॉय हो जाएंगी। अब सवाल ये है कि वो डिस्ट्रॉय होंगी तो हमसे क्या, वो तो बहुत दूर है, लेकिन सवाल ये है कि भाई इसी तरह से सब प्रक्रियाएं जारी होती रहें और जैसे कहा गया कि जितना भी फ्रेश वाटर उसका 70% संग्रहण अंटार्कटिका में है, तो संपूर्ण अंटार्कटिका अगर मेल्ट हो गया तो सी लेवल में अचानक उच्चावचन होगा। और जब सी लेवल में उच्चावचन हो जाएगा तो विश्व के बहुत से तटीय क्षेत्र, नगर, कृषि क्षेत्र, औद्योगिक क्षेत्र, पोर्ट जलमग्न हो जाएंगे। अनेकों द्वीप जो प्रशांत महासागर, अटलांटिक और हिंद महासागर या आर्कटिक महासागर में जलमग्न हो जाएंगे। तो वहां से बड़े लेवल पर जनसंख्या में क्या होगी, हाहाकार मच जाएगी। एक तो माइग्रेशन होगा, माइग्रेशन के कारण और कृषि क्षेत्र में कमी के कारण क्या हो सकता है, बड़े पैमाने पर वर्ग संघर्ष शुरू हो जाएगा। तो कहने का तात्पर्य यह है कि ये जो आइसबर्ग चल रहा है और माना गया कि लगभग 125 किलोमीटर दूरी पर है साउथ जॉर्जिया, इसके साथ साथ साउथ सैंडविच द्वीप है, फाकलैंड द्वीप है, इस पर जो राजनीतिक अधिकार है यूके का, यूनाइटेड किंगडम अर्थात ब्रिटेन का। क्लियर? लेकिन ये हमारे लिए अशुभ संकेत है कि अगर इसी तरह से सब कुछ रहा तो चलो ये मेल्ट हुआ, टूटा, इसका मुख्य कारण क्या है? जलवायु परिवर्तन। और जलवायु परिवर्तन के लिए सबसे महत्वपूर्ण कारक क्या है? वैश्विक उष्मन, ग्लोबल वार्मिंग। अब ग्लोबल वार्मिंग का कारण क्या है? तो मानव, मानव की भूमिका है।
और मानव की भूमिका को हम किस प्रकार से देखते हैं, पहले इस भूमिका पर बात कर लें, इसके बाद इस साउथ सैंडविच और इस आइसबर्ग की स्थिति को आपको मैं दिखा रहा हूँ। तो मानव की भूमिका बेहद चिंताजनक है। कहा जाता है कि प्राकृतिक पर्यावरण में जब जब जिन जीवों में संचेतना का विकास हुआ, वो अपने अनुकूल परिस्थितियों का अन्वेषण करने लगे और वहाँ अपनी अनुकूलता के लिए प्रयास किए और उसी प्रयास का नाम हमने संभववाद दिया। चलो अच्छा है कि संभववाद के आधार पर हमने बहुत विकास लिया, विकास किया, लेकिन विकास किस प्रकार का? कहा जाता है कि प्राकृतिक पर्यावरण का प्रत्येक तत्व पर्यावरण से अंतरक्रिया करता है। तो मानव को छोड़कर जितने भी प्राकृतिक तत्व हैं जो पर्यावरणीय प्रकृति में या पर्यावरण में अंतरक्रिया कर रहे हैं, उनकी जो अंतरक्रिया है वो व्यवस्थित है, संतुलित है। मात्र मानव एक प्राणी है जो डिसबैलेंस सब कुछ कर चुका है। इसका जो प्रोसेस है यूनिडायरेक्शनल है। कहा जाता है कि मानव सबसे बुद्धिमान प्राणी है, लेकिन हमें नहीं लगता। मानव प्राकृतिक पर्यावरण का सबसे लालची प्राणी है। वो संसाधनों के संग्रहण करने में इतना ज़्यादा मशगूल हो चुका है, रम चुका है कि वह तथाकथित रूप से पूरे प्राकृतिक पर्यावरण का सबसे मूर्ख तत्व बन चुका है। छोटे प्राणी या जितने भी पर्यावरणीय तत्व हैं वो भविष्य को देखते हैं, भविष्य की चिंता करते हैं, हम नहीं करते हैं। हम मूर्ख हो चुके, अपने मौत का कुआँ खुद खोद रहे हैं। हमें पता है, अच्छी तरह से हमें पता है, बहुत अच्छी तरह से हमें पता है कि हम कुछ उत्पादित नहीं कर सकते हैं, सिर्फ परिवर्तित कर सकते हैं। लेकिन परिवर्तनशीलता भी अगर अप्राकृतिक है तो उससे जो कुछ निकलेगा वो प्रदूषक होगा। तो जब हमें पता है कि हम कुछ नहीं पैदा कर सकते, हम उन प्राकृतिक संसाधनों पर निर्भर है जो निरपेक्ष संसाधन, हमें पता है कि वायुमंडल है तो वायुमंडल की ऑक्सीजन हम पैदा नहीं कर सकते हैं, ऑक्सीजन चाहिए, हमें जल चाहिए, हमें मृदा चाहिए, क्योंकि मृदा से फसलें होंगी और वो हमारे सर्वाइव करने के लिए ही क्या है, अनिवार्य है, हमारे अस्तित्व के लिए अनिवार्य है, लेकिन फिर भी उसको हम प्रदूषित कर रहे हैं। किसके नाम पर? स्यूडो डेवलपमेंट, छद्म विकास के नाम पर।
और छद्म विकास की प्रवृत्तियाँ जो पोस्ट इंडस्ट्रियलाइजेशन एज में जारी रही, उत्तर औद्योगिकीकरण 1750 से पहले मानव पर्यावरण को समझने के प्रयास कर रहा था और 1750 में जब औद्योगिक क्रांति हुई और वैज्ञानिकता तथा मात्रात्मकता के अनेक उपागम आए तो मानव ने प्रकृति का दोहन नहीं, शोषण शुरू कर दिया। और जो संसाधन शोषण किया उसको पूर्ण रूप से उसकी प्रक्रिया को समझे बिना उसके प्रदूषकों को वायुमंडल में छोड़ना शुरू किया प्राकृतिक वातावरण में। और परिस्थिति ये आ गई कि इतने तत्व हमारे पास आ गए जो कि हार्मफुल हो गए। देखो, किसी भी तत्व को हम हार्मफुल कब कहते हैं? जब वो प्रतिकूल प्रभाव डालता है। जैसे रोटी जो है जीने के लिए जरूरी है, लेकिन जब रोटी ज्यादा स्टमक में चला जाएगा तो मौत का कारण भी बनेगा। तो जितना भी हमने विकासात्मक उपागम लगाया, विकासात्मक उपागम के अंतर्गत उसका प्रतिफल हम किस रूप में देते हैं? इंडस्ट्रियलाइजेशन, औद्योगिकीकरण, परिवहनीकरण, अर्बनाइजेशन। लेकिन इस सारा का सारा उपागम ऊर्जा के ऊपर निर्भर है और ऊर्जा का मौलिक स्रोत इस समय हमारा क्या है? Fossils fuel. एक तरफ तो फॉसिल्स फ्यूल का हमने दोहन किया तो वहाँ हमने प्रकृति में एक रिक्तता पैदा कर दी, गैप। दूसरे तरह से उसके एफ्लुएंट जो उसके प्रदूषक वायुमंडल में हमने छोड़ा प्राकृतिक पर्यावरण में, तो प्राकृतिक पर्यावरण के प्रत्येक अवयव को हमने प्रदूषित कर दिया। तीसरा, जो इन प्रदूषकों को एसिमिलेट कर सकते थे, स्वांगीकृत कर सकते थे, उस तत्व को भी समाप्त कर दिया, अर्थात पेड़ पौधे। तो इस प्रकार का असंतुलन कायम हो गया। इस असंतुलित प्रक्रम के कारण ग्लोबल वार्मिंग हुई और ग्लोबल वार्मिंग के कारण जो परिस्थितियाँ सामने आ रही है वो भयावह है। ये कोविड नाइन्टीन के दौर से भी भयावह है। कोविड नाइन्टीन से तो बचने का हम उपाय कर लेते हैं, लेकिन जब सी लेवल चेंज होगा या प्राकृतिक प्रकोप जब आएँगे, ड्रेस्टिक जो नेचुरल हैजार्ड आएँगे, हम कैसे बचेंगे? जब बाढ़ आ जाती है, साइक्लोन आ जाता है, तब कैसे बचोगे आप? तो हमें ये जो आइसबर्ग A68A जो कुछ हमें लेसन दे रहा है, मानव को संभल जाना चाहिए। चाहे वो मानव व्यक्तिगत हो, मानव पारिवारिक हो, मानव सामाजिक हो, राष्ट्रीय हो या वैश्विक मानव हो, हर लेवल पर हम शोषण करते हैं प्रकृति का और अनावश्यक अपना प्रदर्शन करते हैं कि मैं तो मानव हूँ, मैं तो शक्तिशाली हूँ, कुछ नहीं कर पाओगे।
तो ग्लोबल वार्मिंग के कारण सारा कुछ ये हो रहा है, वैश्विक तापन के कारण। अब विश्व की संस्थाएँ, विश्व के बड़े लोग या सामान्य जन लोग क्या करेंगे? 2020 नवंबर का महीना इस शताब्दी का सबसे गर्म महीना माना गया, जबकि कोविड 19 के कारण औद्योगिक प्रक्रियाएँ और जो परिवहन की प्रक्रियाएँ हैं काफी सीमित हुई, फिर भी गर्म है। तो ऐसा नहीं लग रहा है कि कोविड 19 को प्रकृति ने भेजा कि इस मानव को रोक दो, नहीं तो अगर रैपिड होगा तो शायद नवंबर का तापमान और ज्यादा हुआ होता। नवंबर दिसंबर में तो इसकी शुरुआत हो गई थी, एक वर्ष हो गया। अगर इस पूरे वर्ष हमने जहर या जो उष्मन तापन की प्रवृत्तियों को बढ़ाने वाले तत्व थे, अगर इमिट किया होता, उत्सर्जित किया होता, तो कई आइसबर्ग बन चुके होते। तो चूँकि भूगोल के विद्यार्थी ये नहीं भी हैं, तो पर्यावरणीय दृष्टि से सोचो। एक महान विद्वान आती हैं एलन चर्चिल सैंपल, पर्यावरणविद, उन्होंने क्या बोला था? प्रकृति माँ है। तो शायद वो माँ रूपी प्रकृति ने कोविड नाइन्टीन को भेज लिया कि इस मानव को थोड़ा रोको, हम उस प्रकृति के संतान हैं। तो माँ रूपी प्रकृति ने बोला कि इन संतान को थोड़ा सा रोको, रोकने के लिए कोविड नाइन्टीन दे दिया कि थोड़ी औद्योगिकीकरण, शहरीकरण और परिवहनीकरण की प्रक्रिया पर रोक लगे तो फॉसिल फ्यूल का उत्सर्जन कम होगा, तो ये प्रक्रियाएँ क्या हो जाएँगी, नियंत्रित हो जाएँगी। मुझे तो यही लग रहा है कि कोविड नाइन्टीन के माध्यम से ये जो मदर इन्वायरमेंट है, कहने का मतलब मातृ रूपी जो पर्यावरण है, ये मानव को संतुलित करने का एक मौका दिया और सोचने का। बहरहाल इस आइसबर्ग की परिस्थिति क्या है, ये कैसे चल रहा है और कहाँ है, इनको आपको समझना है। तो हम चलते हैं विश्व के मानचित्र पर। देखो ये आपको दिख रहा है पैसिफिक ओशन, अटलांटिक ओशन का साउदर्न भाग, इंडियन ओशन, और ये जो आपको कलर दिख रहा है ये अपना अंटार्कटिका है। अब आप देखो थोड़ा सा, ये अंटार्कटिका है, ये वेडल सी है अंटार्कटिका का, क्लियर। ये ग्राहम लैंड है जो इसका भाग है, ये अलेक्जेंडर द्वीप है, ये साउथ जॉर्जिया है, ये फॉकलैंड है, ये टेरा डिल फ्यूगो, ये दक्षिणी अमेरिका का भाग है। इस पर चिली और अर्जेंटीना दोनों का अधिकार है और बीच में से मैगलन जल संधि इसको अलग कर देती है। ये जो आपको दिख रहा है, थोड़ा सा और मैं बड़ा कर दे रहा हूं, ये डिटैच हुआ 2017 में, एक मील प्रतिदिन से चला और आज ये साउथ जॉर्जिया, ये जो टेरिटरी आप देख रहे हो साउथ सैंडविच में अनेक द्वीप है, साउथ जॉर्जिया में भी है और ये फॉकलैंड है, आपको दिख रहा है ये फॉकलैंड है, ये सर्व यूके की टेरिटरी है, यूनाइटेड किंगडम की। अभी फॉकलैंड और अर्जेंटीना में कुछ भू राजनीतिक विवाद भी है। तो यहां से ये आइसबर्ग चला, क्या है A68A, ये जो है दोनों ही आइसबर्ग क्या है A68A, यहां से ये चला और धीरे धीरे ये साउथ जॉर्जिया के पास पहुंचा। साउथ जॉर्जिया का क्षेत्रफल अब देखो 3528 वर्ग किलोमीटर, और जबकि जो ये आइसबर्ग है नाम क्या है A68A, इसका क्षेत्रफल बयालीस से चौवालीस सौ वर्ग किलोमीटर है। 4200 से लेकर 4400 वर्ग किलोमीटर के मध्य का है, तो इससे भी बड़ा है। 3528 और 4200 से लेकर 4400 वर्ग किलोमीटर, मोटाई 200 मीटर है। अगर ये आइसबर्ग जो आप ये देख रहे हो इससे टकराता है तो यहां की स्थिति काफी नाजुक हो जाएगी, काफी नाजुक हो जाएगी। और मौलिक रूप से ये देखो कि जो यहाँ की बायोडायवर्सिटी है, यहाँ पर साउथ जॉर्जिया द्वीप की, ये पूरी तरह से डिस्ट्रॉय हो जाएगी, जिसमें मिलियंस ऑफ पेंगुइन्स और ब्लू व्हेल का यह जो एक नेचुरल हैबिटेट है, नेचुरल यानी प्राकृतिक घर है, ये पूरी तरह से तबाह हो जाएगा। साथ में यहाँ अनेक समुद्री संसाधन भी पूरी तरह से तबाह हो जाएंगे और जो सी लेवल में परिवर्तन होगा वो तो दूसरी बात है। तो इस संदर्भ में आपको ध्यान में रखना है कि क्या है। अगर आप कंपटीशन दे रहे हैं तो ये क्वेश्चन आपके पास आ सकते हैं, तो इसको ध्यान में रखकर ये सारी प्रवृत्ति आपको दिखा देगा। अंटार्कटिका है, ये वेडल सी है, यहाँ पर जो अमंदसेन सी होगा, ये अलेक्जेंडर द्वीप है, ये ग्राहम आइलैंड है। इसके बाद ये जो है साउथ सैंडविच है, ये साउथ जॉर्जिया है, ये फाकलैंड है। ये सारी की सारी टेरिटरी किसकी है, यूके की है। ये आपको दक्षिणी अमेरिका, चिली, अर्जेंटीना दिख रहा है, टियरा डेल फ्यूगो है, ये यहाँ पर अफ्रीका है। तो ये स्थिति है A68A की। और बताया जा रहा है कुछ दिनों के बाद ये अगर 125 किलोमीटर दूर है तो कुछ महीनों में ही ये टकराने वाले हैं और टकराने के बाद क्या होगा ये देखने वाली प्रवृत्ति है। कुछ विद्वानों का ये मानना है कि इसकी स्पीड तेज हो रही है क्योंकि पछुआ पवनों के का प्रभाव भी इस पर पड़ रहा है।
तो ये किसका परिणाम है? <clears throat> आइसबर्ग A68A result of climate change. और क्लाइमेट चेंज का महारथी कौन, सक्रिय कारक कौन? हम मानव हैं। तो ये परिस्थिति है। अगर हम लेसन की बात करें तो मेरी पर्सनल व्यक्तिगत एक गुजारिश है कि हम व्यक्तिगत कहने के मानव के रूप में, व्यक्ति के रूप में, परिवार के रूप में, समाज के रूप में, राज्य के रूप में, राष्ट्र के रूप में और विश्व के रूप में जिस लेवल पर हम हैं, पर्यावरण को संरक्षित करने का प्रयास करें एंड प्रकृतिवाद को अपनाने की कोशिश करें। ठीक है, संभववाद हमारे लिए बहुत ज़रूरी है, लेकिन संभववाद संतुलित होना चाहिए, हमारा विकास संतुलित होना चाहिए। नहीं तो हमने जो किया, मानव ने जो किया, एंथ्रोपोजेनिक जो कारण है, मानव जनित जो कारक हैं, मानव के लिए ही अंत का कारण बन जाएंगे। तो प्रकृति हमें संकेत दे रही है, कभी कोविड नाइन्टीन के रूप में तो कभी A68 के रूप में। अब हम मानव काफी संचेतित हैं, काफी ज्ञानी हैं, तो संभल जाए तो अच्छा है, नहीं तो आने वाले भविष्य को हम क्या दे पाएंगे। भले सतत विकास के सिद्धांत को पारित करो, हम भाषण देते रहे, कुछ नहीं होगा। हमें रियल ग्राउंड पर वास्तविक जमीनी सोच को पैदा करते हुए अगर संपूर्ण विश्व के मानव जाति को बचाना है तो पर्यावरण से दोस्ती करें और पर्यावरण में जो प्राकृतिक परिघटनाएं उनके अनुसार चलने का प्रयास करें, तभी ये सृष्टि बचेगी। नहीं तो सात अरब प्लस में से सात अरब से अधिक जो जनसंख्या है कोई बचने वाला नहीं है। तो प्रकृति हमें संकेत देना शुरू कर चुकी है। जब ट्रैफिक लाइट पर जाते हैं तो जैसे खतरा आता है तो पहले येलो हुआ, फिर रेड होता है, उसके बाद ग्रीन होता है। तो येलो सिग्नल प्रकृति दे चुकी है कई रूपों में, चाहे वो कोविड नाइन्टीन के रूप में हो या आइसबर्ग A68A के रूप में हो। अब इसके बाद रेड लाइट होने वाली है, अगर संभल गए तो रुक जाए, फिर ग्रीन लाइट का इंतजार करें। अब मर्जी मानव समाज की, ठीक। तो ऐसे आप, चूंकि परीक्षा के पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये सही है, तो कहाँ है, किस जगह है, इस सारे तथ्यों पर हमने चर्चा कर दी। आशा करते हैं कि आपके लिए काफ़ी फेथफुल होगा, लाभदायक होगा। ओके।